दोस्तों, अब जो मैं आपको न्यूस सुनाने वाला हूँ, उसको सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा, क्योंकि Tiger 3 को Top Overseas Opening Day 1 कोलेक्शन करने वाली मूवी डिकलियर कर दिया गया है, और Tiger 3 ने वो कमाम रिकॉर्ड धूल में मिला दिये हैं, जो के बॉक्स आफिस की कभी शान हुआ करते थे, Tiger 3 एक नया एतियास लिखने का आगाज कर चुकी है, और ये Top Overseas Opening Day के साथ शुरू हुआ है, और वहीं Tiger 3 के बारे में करण आदर्श का कहना है, कि ये बहुत बड़ा बवंडर है, जो के अपने रास्ते में आने वाले हर एक रिकॉर्ड की धजिया उड और वहीं मैंने आपको स्क्रीन शूट भी शेर किया है, जिसमें निशय शर्मा कहते हैं कि इस बार Tiger 3 सारे रिकॉर्ड तोडने वाली है, और इसकी Day 1 कलेक्शन 40 करोड से भी ज्यादा आने वाली है, और वो सरफ और सरफ ओवर सीज से ही काफी बड़ी कमाई करने वाली पहल बना दिया है, और इस मुवी का हर कोई बेसबरी से इंतजार कर रहा है, वही इस मुवी को राजसभा के पॉलिटिकल पार्टीज भी सपोर्ट कर रही है, यानि कि अब इंडिया में जवान के बाद Tiger ही ऐसी मुवी है, जिसको काफी जादा लोग पसंद करने वाले हैं, के एजन टाइगर को और उसकी फैमिली को बरबाद करना चाता है, वहीं Tiger को पाकिस्तान की जेल में भी पकड़ा जाता है, जिसको बचाने के लिए पठान की एंट्री दिखाई जाएगी, मीडिया न्यूस की अकार्डिंग बताया जा रहा है कि इस सीन को बनाने के लिए 35 क कोर्ड तभा करने वाले हैं? क्या इस बार Tiger 3 बॉक्स आफिस की नईया पलट सकती है? कमेंट में लाजमी बताना! अगर आप सल्मान भाई के सच्चे फ्रेंड हो तो हमारे चेनल मीम न्यूस को लाजमे सबस्क्राइब कर दो ताके आपको Tiger 3 की सारी जानकारी मिल दी रहे! वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेर और कमेंट करना मत भूलिएगा! धन्यवाद!